हेलो एवरीवन, तो लास्ट क्लास में हमने देखा था कुछ बेसिक डेफिनेशंस, जैसे कि आपका आइडेम्पोटेंट एलिमेंट क्या होता है, निलपोटेंट एलिमेंट क्या होता है। एंड लास्ट में आपको एक होम, दो आपको होमवर्क मिला था कि ये रिंग था, इसकी यूनिटी एलिमेंट के बारे में देखना था। एंड आपको एक एग्जाम्पल ऐसा देना था रिंग का जो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को होल्ड कर रहा है, विदाउट जीरो प्रॉपर्टी को होल्ड कर रहा है, बट उसके पास यूनिटी एलिमेंट नहीं है। ठीक है, तो चलिए पहले इनको डिस्कस करते हैं। देखिएगा, अब जो आपका आर है, ठीक है, उसके यूनिटी एलिमेंट को डिस्कस करते हैं। मैंने एक रेंडमली कोई भी एलिमेंट पिक करा, मैंने एक पर्टिकुलर एलिमेंट लिया, सॉरी ये आर का मेंबर है, और मान लेते हैं कि ये इसका यूनिटी एलिमेंट है। तो बाय डेफिनेशन यूनिटी का डेफिनेशन क्या कहता है, अगर आपके पास एक ऐसा एलिमेंट वन मिल जाए, ठीक है, वन यहाँ पे सिर्फ नोटेशन है, ओके, कि आपकी ये इक्वेशन होल्ड हो जाए फॉर ईच are, then आप बोलते हो इस वन को यूनिटी, ओके। तो यहाँ पे मैंने डेफिनेशन को अप्लाई किया, ओके, तो बाय डेफिनेशन यहाँ पे एलिमेंट है, इसको आपने यूनिटी लिया है, तो बाय डेफिनेशन ऑफ यूनिटी ये आएगा। अब जैसे ही एल एच एस को आपने सोल्व किया तो A B zero zero equal to this, और यहाँ से इंप्लाई किया ए और बी आपके वन आ गए। तो यानी कि अगर जो आपका यूनिटी एलिमेंट लेके चले थे वो दिखने में कैसा होगा आपके पास, वो कुछ इस टाइप का होगा। ठीक है, चलिए अब ये हमारे पास एग्जिस्टेंस आई यूनिटी की। अब मुझे ये चेक करना है जो मुझे यूनिटी एलिमेंट मिला, क्या ये से हर एक एलिमेंट के लिए सेम बिहेव कर रहा है, क्योंकि by definition of unity for each R अगर हमें एक ऐसा वन मिल जाए जो सर्टेन इक्वेशन को होल्ड कर रहा था, then हमने उसको यूनिटी बोला था। अब यहाँ पे मैं एक और एलिमेंट उठा रहा हूँ इस रिंग का, मैंने ये लिया है, ये आर का मेंबर है। ठीक है, अब चेक करते हैं कि जो आपका ये एलिमेंट आया है यूनिटी, क्या यूनिटी है भी या नहीं। ठीक है, अब बाय डेफिनेशन ऑफ यूनिटी ये आपका एलिमेंट है, ये आपका यूनिटी है। ठीक है, तो आपके पास क्या आएगा यहाँ पे one zero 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 by definition. अब जैसे आप एल एच एस को सोल्व कर रहे हो, यहाँ से आपके पास क्या मिल रहा है, ठीक है, तो ये तो डेफिनेशन को ही डिस्कार्ड कर गया। तो आपके जो आर रिंग है इसके पास यूनिटी एलिमेंट नहीं है। ओके, अब देखिएगा ये आपके पास यूनिट, इसके पास यूनिटी एलिमेंट नहीं है। ठीक है, तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट एग्जांपल है। आपके, आपको एक ऐसा एग्जांपल मिल गया, अगर कहीं पर कुछ ऑप्शन में बना करके दे दे क्या एवरी रिंग यानी कि हर एक रिंग के पास यूनिटी एलिमेंट होना जरूरी है, नहीं, आप ये एग्जांपल कंसीडर कर सकते हैं। ओके, सेकंड को मैं डिस्कस करता हूं। आपने एक ऐसा एग्जांपल देना है जो सर्टेन कंडीशन को होल्ड कर रहा है और इसको नहीं होल्ड कर रहा है। काफी सारे एग्जाम्पल आपको मिल जाएंगे। ठीक है, आपने पढ़ा था जेड आपके पास ये रिंग होता है। अगर मैं इसका कोई सबसेट ले लूँ, लाइक मैंने यहाँ पे आर को कंसिडर कर लिया टू जेड, under the same binary operation. Then आप इजीली वेरीफाई कर सकते हो आर प्लस अंडर डॉट ये आपका रिंग बनाता है, इवन ये आपका कॉम्यूटेटिव रिंग है, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे देखो विदाउट जीरो प्रॉपर्टी भी यहाँ पे होल्ड होएगी, क्योंकि यहाँ पे जो एलिमेंट है वो किस तरह के है एक बार देख लीजिए। जीरो यहाँ पे आएगा, plus minus two, basically two के मल्टीपल्स आएंगे, ठीक है, and plus minus four and so on, okay. अब अगर यहाँ से आप दो नॉन जीरो एलिमेंट ले रहे हो, अब then इनका आप प्रोडक्ट करोगे तो वो भी तो कोई नॉन जीरो आएगा, यानी कि इसके पास विदाउट जीरो डिवाइजर्स जो प्रॉपर्टी थी वो भी होल्ड हो रही है, बट यहाँ पे यूनिटी एलिमेंट नहीं है। क्यों? देखो मैंने ए को टू पिक करा, ठीक है। अब बाय डेफिनेशन यूनिटी का एलिमेंट क्या बोलता है, टू में किस चीज का मल्टीप्लाई करें जो वापस टू ही आ जाए आपके पास, ठीक है, यानी कि आपको यहाँ पे वन पुट, वन पुट करना होगा तभी जाके तो टू आएगा, बट क्या वन इस सेट में है? कहीं पे भी वन नहीं है क्योंकि यहाँ के टू के मल्टीपल्स है, ठीक है। तो ऐसा एग्जाम्पल आपके पास क्या हो गया, टू जेड, ठीक है। आप थ्री जेड भी ले सकते हो, ठीक है। तो आपको इनफाइनाइट रिंग ऐसे मिलेंगी जिसके पास यूनिटी एलिमेंट नहीं है, ओके। चलिए नेक्स्ट कुछ डिस्कस करते हैं। हमने जो बेसिक्स डेफिनेशन देखा था आइडेम्पोटेंट एलिमेंट का, उनको थोड़ा और एनालिसिस करते हैं। बेसिकली उनके सेट में रिलेशन फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं। इसका फायदा ये होगा आपको कि जब भी आपके न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चन आते हैं कि, कि, अ, आपको कोई रैंडमली रिंग दिया गया होगा, उसमें पूछ लेगा इसमें कितने total number of, uh, idempotent element है, नीलपोटेंट एलिमेंट है, तो एक बार हम एनालिसिस कर लेते हैं और कैसे उनको कैलकुलेट कर लेते हैं, वो सारा प्रोसीजर हमारा यहीं से आ जाएगा, ठीक है। कल हम एक इस पे क्वेश्चन रख लेंगे कि जितने भी हमने थ्योरी कराया है उन सबको अच्छे से डिस्कस हो जाएगा उसमें, ठीक है। चलिए कल आपको लिखाया था हमने let R plus dot be any ring with unity element, okay, यानी कि ऐसा रिंग आपने लिया है, यानी कि आर यू आपने लिया है रिंग विद यूनिटी एलिमेंट, ठीक है। फर्स्ट हमने डिफाइन किया था basically U of R. U of R का मतलब क्या था, A belongs to R such that A inverse exist, यानी कि you of are को आपने डिनोट करा था, uh, set of all units of any ring, और we can say ring with unity, okay. Second हमने एक सेट बनाया था बेसिकली जेड ऑफ आर। यहां पे आपके क्या थे बेसिकली, ये आपका सेट था set of all zero divisors, okay. Then I R हमने यहाँ पे डिफाइन किया था set of all idempotent element, And fourth one N R N R means set of all nilpotent element. Definition हमने देख लिया था, ठीक है, set of all nilpotent element. मेरा टारगेट यहाँ पे क्या है, जो भी ये चारों सेट है इनमें मुझे एक रिलेशन बनाना है। बेसिकली अगर आपको, आपको कोई भी एक रेंडमली रिंग दिया गया है, अगर आपने ये वेरीफाई कर लिया कि उसमें कोई एलिमेंट आपका यूनिटी, यूनिट बन रहा है, क्या वो इनमें से कौन सा एलिमेंट बन सकता है, ठीक है। अ, अगर आपने फाइंड आउट कर लिया लाइक ए मेरे पास यूनिट है, क्या मेरे पास ए जीरो डिविजर्स हो सकता है, ठीक है, तो उसी का ही मुझे एनालिसिस करना है। तो यहाँ से जो फर्स्ट रिजल्ट निकल करके आता है, इनको मैं वन बाई वन जस्ट दो से तीन लाइन के प्रूफ है। तो फर्स्ट इंफॉर्मेशन यहाँ पे क्या है, Z R intersection U R, ये ऑलवेज क्या होता है आपका एम्प्टी सेट होता है। मतलब अगर आपने अपनी रिंग में ये फाइंड आउट कर लिया कि ए मेरे पास जीरो डिवाइजर्स है, तो ए कभी भी यूनिट नहीं बनेगा, ठीक है। अगर आपने ये, अ, कोई एलिमेंट है उसकी आपने पहचान कर ली कि वो यूनिट है, तो वो कभी भी जीरो डिवाइजर्स नहीं बनेगा। ओके, चलिए सेकंड रिलेशन हमारे पास निकल करके आता है, set of all idempotent element वो कंटेन होते हैं आपके basically Z R union zero and one, ठीक है। यानी कि जितने भी आपके आइडेम्पोटेंट एलिमेंट है वो या तो आपके जीरो डिवाइजर्स भी हो सकते हैं, यानी कि इसके सेट में कंटेन कर सकते हैं, या जीरो वन, ठीक है, यानी कि इस प्रॉपर सेट में कंटेन करेगा। नेक्स्ट रिलेशन आपके पास आता है set of all nilpotent element, वो आपके क्या होते हैं, यानी कि सेट में कंटेन करेंगे, यानी कि set of all zero divisors union zero, ठीक है। ये कैसे आया अभी हम इसको प्रूफ करेंगे। नेक्स्ट आपके पास आता है, अगर I R intersection N R के साथ करें तो दुनिया में एक ही एलिमेंट है जीरो जो कॉमन होता है, ठीक है, यानी कि idempotent element intersection with nilpotent element, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास फैक्ट आता है, अगर आप I R intersection U R के साथ लेते हो तो ओनली यूनिटी एलिमेंट ही कॉमन आएगा। And last N R intersection with U R, वो आपका सेट जो होता है वो अगेन एम्प्टी होता है। तो ये सब मेरे पास रिलेशन निकल करके आया है, ठीक है। अब इसको मैं प्रूफ करा रहा हूँ, कुछ प्रूफ मैं करूँगा, बाकी बेसिक जो भी डेफिनेशन है उसने आपने अप्लाई करना है और आप इजीली इसको प्रूफ कर सकते हैं, ठीक है।
देखो अब यहाँ से कैसे इनको देख पाओगे आप, जैसे कि कोई भी आपको रिंग दिया जाएगा कैसे इनको अप्लाई करना है। जैसे कि आगे जाके हम फाइंड आउट करेंगे बेसिकली जेड एन के बारे में कि जेड एन की यूनिट कैसे कैलकुलेट करते हैं। आपका GATE में भी यहाँ से क्वेश्चन आता है, यूनिट्स कैसे फाइंड आउट करते हैं जेड एन की। Then इसमें जीरो डिवाइजर्स, इसमें निलपोटेंट एलिमेंट, इसमें आइडेम्पोटेंट एलिमेंट, ठीक है। तो इस इन सब का मैं एप्लीकेशन, इन सब का एप्लीकेशन इस रिंग पे मैं अप्लाई करूंगा, then वहां से कुछ रिजल्ट्स निकल करके आएंगे, ठीक है, जिससे आप डायरेक्टली अपने एग्जाम के क्वेश्चन को टैकल कर सकते हैं, ठीक है। चलिए मैं कुछ प्रूफ्स यहाँ पे बता देता हूँ कैसे आपने डील करना है। फर्स्ट वन देखते हैं कि फर्स्ट वन कैसे प्रूफ करना है। फर्स्ट यानी कि Z R intersection with U R आपका एम्प्टी कैसे है, ठीक है। मान लेते हैं एम्प्टी नहीं है, ठीक है, तो इसका मतलब कोई ना कोई इसमें एलिमेंट होगा। देखो Z R intersection with U R, मान लेते हैं ये सेट आपका नॉन एम्प्टी, नॉन एम्प्टी है, यानी कि कोई ना कोई इसमें एलिमेंट प्रेजेंट है। अब इंटरसेक्शन की प्रॉपर्टी क्या होती है, ए आपका जेड आर में भी होगा एंड ए आपका you are में भी होगा, ठीक है। ए जेड आर में है तो डेफिनेशन अप्लाई कर दीजिए, तो आपको एक नॉन जीरो एलिमेंट ऐसा मिलेगा in R such that A dot B equal to zero, और यहां से क्या इंप्लाई करोगे आप, ए इनवर्स एग्जिस्ट, ठीक है। चलिए अब ए इनवर्स एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है। अब यहां देखना जरा, A into B equal to zero है, ए इनवर्स एग्जिस्ट कर रहा है तो दोनों साइड में ए इनवर्स से ऑपरेट कर सकता हूं, ठीक है। ये आपके पास क्या आएगा, यहाँ पे वन आएगा यानी कि यूनिटी बाय डेफिनेशन, यहाँ पे क्या आएगा जीरो, और we can see B equal to zero, ठीक है। देखो कुछ कॉन्ट्राडिक्शन यहाँ पे आपको मिल गया है। कॉन्ट्राडिक्शन क्या मिला है, यहाँ पे हमने क्या बोला कि बी नॉन जीरो है, और यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि बी जीरो है। It means what, जो हमारी हाइपोथेसिस थी जो हम लेके चले थे वो आपके पास क्या है, रॉन्ग है, यानी कि ये आपके पास ट्रू है, ठीक है। अब देखो मैंने डेफिनेशन का ही यूज किया है यहाँ पे। सेकंड प्रूफ की बात कर लेते हैं। सेकंड प्रूफ आपका है जैसे कि I R आपका कंटेन करेगा Z of R union zero one. इसको कैसे प्रूफ करना है, तो कोई भी एलिमेंट यहां से लीजिएगा और यहां पे इसको इस सेट में कंटेन कराने की कोशिश करिएगा। जैसे अगर ए I R का मेंबर है, it means what, ए आपका आइडेम्पोटेंट एलिमेंट है, यानी कि यहां से आप इंप्लाई कर सकते हो A square equal to A for each A inside R by definition of idempotent element, ठीक है। इसको मैं कुछ ऐसा भी लिख सकता हूं और we can see ठीक है, यहाँ से क्या क्या हो सकता है, देखो अब ऐसा भी हो सकता है या तो ए जीरो होगा और ए माइनस वन यहाँ पे जीरो होगा। ठीक है, अब एक कोस, एक केस यहाँ पे और बन सकता है, ऐसा भी तो हो सकता है या तो ए नॉन जीरो होगा एंड ए माइनस वन ये भी नॉन जीरो हो सकता है। वाई? क्योंकि देखो हमने सिर्फ रिंग विद यूनिटी लिया है, मैंने ऐसा नहीं बोला है आपकी रिंग के पास विदाउट जीरो प्रॉपर्टी होल्ड है, ठीक है, वो हो भी सकती है नहीं भी हो सकती है। तो ये चारों केस यहाँ पे पॉसिबल हैं। मीन्स what, अगर ये केस पॉसिबल हुआ आपका, अगर ये केस पॉसिबल हुआ, अब यहाँ पे आप क्या बोल रहे हो, इन दोनों का प्रोडक्ट जीरो है, तो ये आपकी किसकी डेफिनेशन हो गई, जेड डी की, जीरो डिवाइजर्स। ठीक है, और यहाँ से क्या आपके पास मिल रहा है कि जीरो भी आपका इस सेट का मेंबर हो सकता है, ठीक है, और ए माइनस वन और we can say A equal to one भी मेंबर हो सकता है, ठीक है, यानी कि नीलपोटेंट एलिमेंट हो सकते हैं। ओके, सॉरी आइडेम्पोटेंट एलिमेंट। अब यहाँ से देखो तो जितने भी सारे आइडेम्पोटेंट एलिमेंट हैं वो सारे किस सेट में कंटेन कर गए, इसमें, यानी कि zero divisors union this finite set zero one. ठीक है, तो सिर्फ डेफिनेशन से मैंने एनालिसिस किया है। ओके, चलिए अब वो अब एग्जामिनर पे डिपेंड करेगा वो आपको क्या कंडीशन दे रहा है। हम यहाँ पे सिर्फ रिंग विद यूनिटी लेके चल रहे हैं। अगर उसने वहाँ पे इंटीग्रल डोमेन या फील्ड बोल दिया then वहाँ पे और रेस्ट्रिक्शन लग जाएँगी, हम और इजीली वहाँ पे अपने आइडेम्पोटेंट और जीरो डिवाइजर्स को फाइंड आउट कर सकते हैं। ओके, अगर वहाँ पे इंटीग्रल डोमेन दे देगा, अगर आपको देखो सीधा सा फैक्ट है, अगर आपको इंटीग्रल डोमेन दिया इसका मतलब वहाँ पे without zero divisors property hold होगी, तो यहाँ पे तो एक भी एलिमेंट नहीं मिलेगा क्योंकि set of all zero divisors का सेट है। तो यानी कि वहाँ पे अगर आर आपके पास इंटीग्रल डोमेन है तो जो नीलपोटेंट, जो आपके आइडेम्पोटेंट एलिमेंट है वो ओनली इसी सेट में कंटेन करते हैं। ठीक है, यानी कि जीरो और वन यही आपके, आपके वहाँ पे आइडेम्पोटेंट एलिमेंट होते हैं। ठीक है, आगे देखेंगे, अभी के लिए इतना ही है। थर्ड वन, जैसे थर्ड हमने बताया था आपको, थर्ड रिलेशन हमने बताया था एन आर वो आपका कंटेन करता है जेड आर यूनियन जीरो। तो आपने सिर्फ डेफिनेशन को अप्लाई करना है। देखिएगा, if A belongs to N R, ठीक है, अब यहाँ से ए के पास क्या चॉइस हो सकती है, अब आप नीलपोटेंट एलिमेंट ले सकते, ले रहे हो तो हो सकता है ए जीरो होगा ए नॉन ज़ीरो होगा। अगर ए नॉन ज़ीरो हुआ then there exist k bigger than one and k आपका क्या है? Natural number such that a to the power k equal to zero but a to the power k minus one non zero by definition of nilpotent element, क्योंकि जो k होता है आपका लीस्ट पॉजिटिव इंटीजर होता है। ओके, चलिए अब यहाँ से कुछ एनालिसिस करते हैं। अब यहाँ से देखो ये नॉन ज़ीरो है, अब इसको मैं ऐसा भी तो लिख सकता हूं ना, ए इंटू इसको फैक्टर, इसकी पावर को ब्रेक कर लिया है, ठीक है, ए नॉन ज़ीरो है, ए नॉन ज़ीरो है और के माइनस वन ए की पावर जो है, मतलब जो ए की पावर के माइनस वन वो नॉन ज़ीरो है, बट प्रोडक्ट ज़ीरो आ रहा है। It means what, ये आपका ज़ीरो डिवाइजर्स का डेफिनेशन है, यानी कि ए आपका जेड आर में बिलोंग कर गया, यानी कि जो निलपोटेंट एलिमेंट है वो आपके जेड आर में भी कंटेन कर सकते हैं, और एक्स्ट्रा कंडीशन यहाँ पे क्या है, इक्वल टू ज़ीरो भी है, तो वो थ्रू आउट इस सेट में कंटेन करते हैं ऑलवेज। कि set of all nilpotent element आपके इस सेट में कंटेन करते हैं, ठीक है। थर्ड का प्रूफ देख, फोर्थ का प्रूफ देखते हैं। फोर्थ आपके पास था I R intersection with N R, यहाँ पे ज़ीरो ही एलिमेंट क्यों है, चलिए एक एलिमेंट लिया मैंने कोई भी I R intersection with N R, तो यहाँ से क्या इंप्लाई करोगे, ए आपका I R का मेंबर है एंड ए आपका एन आर का मेंबर है। ए I R का मेंबर है तो यहाँ से क्या इंप्लाई करोगे, A square equal to A, A N R का मेंबर है तो यहाँ से क्या होगा, there exist के, कोई भी नेचुरल नंबर एग्जिस्ट करेगा such that a to the power k equal to zero but a to the power k minus one equal to non zero, क्योंकि के आपका लिस्ट पॉजिटिव इंटीजर है, राइट। चलिए अब आइडेम्पोटेंट एलिमेंट है a square equal to a. अब मैं ए, अगर यहाँ पे मैं ए क्यूब काउंट करूं तो इसको मैं again a square into a लिख सकता हूं। ए आपका आइडेम्पोटेंट एलिमेंट था, a square equal to a, तो अगेन आपको ए स्क्वायर मिल जाएगा, यानी कि ए मिल जाएगा। एंड लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया था अगर ए की पावर के भी करोगे, ए आपका आइडेम्पोटेंट एलिमेंट है तो वो ऑलवेज के ही देगा फॉर ईच के, ठीक है। अब जरा देखिए, अगर इस कंडीशन को, इस कंडीशन को एक साथ देखें तो यहाँ से एक ही गारंटी क्या आ रही है। अगर मैं इन दोनों का कॉम्बिनेशन यहाँ पे देख रहा हूँ तो ए मुझे क्या मिल रहा है, जीरो। इट मीन्स व्हाट, जो भी एलिमेंट आप इस सेट से ले रहे हो वो, तो वो एलिमेंट ओनली क्या आ रहा है यहाँ पे, जीरो। यानी कि जीरो एक ऐसा ओनली एलिमेंट है जो आपका आइडेम्पोटेंट एलिमेंट भी होता है एंड निलपोटेंट एलिमेंट भी होता है। अगर वो एलिमेंट नॉन जीरो हुआ तो ये सेट फाइव हो जाएगा, ठीक है। फोर्थ वन ऐसे प्रूफ करना है। एंड सिमिलरली जो आपका फाइव एंड सिक्स है उसको आप ट्राई करोगे, आपने डेफिनेशन का यूज करना है, आपको एक जो हमने सेट का एनालिसिस दिया है वो खुद मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो इन लोग, इन दो जो लास्ट के प्रूफ्स हैं इनको आप खुद करोगे। Like I R intersection with U R आपका ओनली वन है, वन होता है, and last N R intersection with U R वो आपका एम्प्टी सेट होता है। ये आपके लिए होमवर्क है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट इंफॉर्मेशन। तो बेसिकली आज का जो लेक्चर है हमारा थ्योरी बेस है, कल हम इस पे कुछ क्वेश्चन करेंगे, कैसे इनको फैक्ट को अप्लाई करना है वो देखेंगे। नेक्स्ट वन, देखो ये जो मैं स्टेटमेंट आपको करा रहा हूँ बेसिकली एक थ्योरम है और ये as it is CSIR के जो आपका पार्ट सी का पार्ट सी के क्वेश्चन होते हैं उनमें स्टेटमेंट में ही पूछ रखा था, ठीक है। बस वहां पे किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए पूछ रखा था। जैसे मैं पहले जनरल प्रूफ करता हूँ, if R plus dot be any finite CRU, CRU means commutative ring with unity. Finite word important है यहाँ पे, ठीक है। फाइनाइट के लिए मैं बता रहा हूँ, इनफाइनाइट में ऐसा ट्रू होगा ये जरूरी नहीं है। Then every a belongs to R, और ए आपका क्या है, non zero, is either unit और जीरो डिवाइजर्स। देखो स्टेटमेंट क्या बोलता है, अगर आप फाइनाइट सीआरयू में डील कर रहे हो ना, तो जो नॉन जीरो एलिमेंट है या तो वो यूनिट हो सकता है या वो जीरो डिवाइजर्स हो सकता है, कभी भी दोनों केस एक साथ पॉसिबल नहीं होंगे, ठीक है। अब इस फैक्ट का हम कल यूज करेंगे कि जेड एम में यूनिट और जीरो डिवाइजर्स कैसे फाइंड आउट करते हैं, ठीक है, बेसिकली जेड एन में, ठीक है। तो प्रूफ सिंपल सा प्रूफ है, देखो if a belongs to R, A आपके पास नॉन जीरो है, ठीक है। मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, एक फंक्शन डिफाइन कर रहा हूँ बेसिकली एफ ए एक्स, इस पर्टिकुलर फिक्स ए को यहाँ पे फिक्स किया है और फंक्शन इस तरह से मैंने डिफाइन किया है, ठीक है। ये फंक्शन मैंने डिफाइन किया है।
ओके, अब देखो जो मैंने फंक्शन बनाया है, इस फंक्शन के पास दो केस होंगे, या तो ये वन वन हो सकता है या ये नॉट वन वन होगा, इससे ज़्यादा तो कोई केस नहीं होगा। और बेसिकली जो फंक्शन है आपका क्या है, इस रिंग से रिंग पे ही तो एक फंक्शन बनाया है, और ये आपकी क्या है, एक फाइनाइट सी आर यू है, क्योंकि जो ए क्या है आपके रिंग का ही एलिमेंट है, एक्स क्या है जो कि आर से ही आ रहा है, इन दोनों का प्रोडक्ट भी तो इस रिंग में ही जाएगा। तो बेसिकली आपका जो फंक्शन है वो are to are है, और आर कोई भी यहाँ पे रिंग है जो कि फाइनाइट सी आर यू है, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों केस में लेके चल रहा हूँ। If F is one one, ध्यान से सुनना, first case F is one one, second case F is not one one. अब यहाँ से फंक्शन बना के देखो मैं क्या रिलेट कर रहा हूँ, देखना। अगर ये फंक्शन वन वन हुआ तो डायरेक्टली मैं ऐसा बोल सकता हूँ F A is onto Y, एक लाइन का आंसर है। अगर रियल एनालिसिस का आपने बेसिक पढ़ा होगा, सेम सेट से सेम सेट पे बात करें, फंक्शन वन वन है और इनकी जो कार्डिनलिटी है सेट की वो क्या है, फाइनाइट है। तो जो वन वन फंक्शन होते हैं वो ऑन टू होता है, जो ऑन टू फंक्शन होता है वो वन वन होता है, ठीक है। तो एफ ए डायरेक्ट यहाँ से ऑन टू हो गया। ऑन टू का डेफिनेशन क्या बोलता है, यानी कि for each y inside R there exist x in R such that f of x equal to y, यही तो आपका ऑन टू का जनरल डेफिनेशन होता है। अगर मैं इसको पर्टिकुलर वर्क करूं, यहाँ पे देखो वन क्या है, यूनिटी है आर का, तो इसके लिए मुझे एक एक्स तो यहाँ पे आर में ऐसा मिल जाएगा such that a into x, a into x, ठीक है, एंड ये आपका क्या होगा वन, और we can say x into a. ऐसा क्यों लिखा, क्योंकि इससे मैं ऐसा लिख सकता था ना f x equal to one, क्योंकि फंक्शन ऑन टू है, ठीक है। और by definition f of, f A x हमारा डिफाइन कैसे है, ए टू एक्स, तो वही मैंने यहाँ पे लिखा है, ठीक है। तो और ये किसका डेफिनेशन है, अगर ध्यान से देखोगे ये किसका डेफिनेशन है, A is unit. Done. Second case क्या लेता हूं मैं, अगर ये function if f of a is not one one, तो यहां से मैं इंप्लाई कर सकता हूं there exist x and y inside R. देखो जो फंक्शन वन वन नहीं है उसका डेफिनेशन यूज कर रहा हूं। अगर दो एलिमेंट डिफरेंट ले रहे हो तो हो सकता है उनका इमेज सेम आया हो, इसलिए आपका फंक्शन वन वन नहीं है।
ठीक है, और इसको मैं लिख सकता हूँ A X into A Y, और वी कैन राइट इसको एल एच एस में लाओगे तो x minus y equal to zero. A आपको ऑलरेडी नॉन जीरो है स्टार्ट में, जो गिवन हाइपोथेसिस है A should be non zero. अब x not equal to y है तो उनका डिफरेंस भी नॉन जीरो रहा होगा, तो इसको मैं कुछ एक नंबर बी मान लेता हूँ, तो ये कुछ ना कुछ नॉन जीरो होगा, और we can say A into B equal to zero. और ये किसका डेफिनेशन है, ए भी नॉन जीरो है आपका, बी भी नॉन जीरो है, बट प्रोडक्ट जीरो है, तो ये तो जीरो डिवाइजर्स का आपका प्रॉपर्टी है। It means what, A is zero divisors. तो पूरा एनालिसिस जो प्रूफ का हुआ वही हमें प्रूफ करना था। अगर कोई फाइनाइट सी आर यू है तो आप कोई भी नॉन जीरो एलिमेंट मुझे दो, या तो वो रिंग का यूनिट बनेगा या जीरो डिवाइजर्स होगा। वही केस हमने यहाँ पे डिस्कस किया है। ओके, तो देखो एनालिसिस का यूज हमने कैसे रिंग थियरी में कर लिया, ठीक है। चलिए ये काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट।